हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है रिप्रोडक्शन इन Bacteria, जीवाणुओं में जनन। जीवाणुओं में जनन मेनली वेजिटेटिव यानी कायिक जनन द्वारा और अलैंगिक विधियों द्वारा होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। जीवाणुओं में वास्तविक लैंगिक जनन नहीं पाया जाता है, यानी ट्रू सेक्स, सेक्सुअल, अ, रिप्रोडक्शन इसमें नहीं पाया जाता है, क्योंकि इसमें कोई गैमेट फॉर्मेशन नहीं होता है, कोई सेक्स ऑर्गन्स बैक्टीरियाज में नहीं होते हैं। लेकिन अब ये स्पष्ट हो चुका है कि इनमें, अ, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नए बनते हैं, यानी एक, अ, Bacteria का जेनेटिक मटेरियल दूसरी Bacteria के जेनेटिक मटेरियल से एक्सचेंज होता है by some methods, for example conjugation, transformation and transduction. तो इनके द्वारा जो जनन होता है उसको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंतर्गत रखा गया है, लेकिन वास्तविक लैंगिक जनन बैक्टीरियाज में एब्सेंट होता है। इसमें कायिक जनन, methods of reproduction, vegetative reproduction की कौन-कौन सी मेथड्स हैं? बाय बाइनरी फिजन यानी द्विविखंडन या द्विविभाजन द्वारा, बडिंग यानी मुकुलन द्वारा, सिस्ट फॉर्मेशन द्वारा एंड गोनिडियाज द्वारा। ये इसके कायिक जनन की विधियाँ हैं बैक्टीरियाज की। Bacterias reproduce asexually by conidia formation, यानी इसमें जो अलैंगिक जनन की विधियाँ हैं उसमें कॉनिडिया बनते हैं और कॉनिडिया से नई बैक्टीरियल सेल बनती हैं। तो by conidia formation, by audiospores, by formation of sporangiospores, by endospore formation and by motile spores, या जिसे हम जू स्पोर्स भी कह सकते हैं, चल बीजाणु, इनके द्वारा अलैंगिक जनन होता है। एंड जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या, अ, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन जो बनते हैं, जेनेटिक मटेरियल का जो एक्सचेंज होता है अनुवांशिक पदार्थ का, उसकी जो मेथड्स हैं that is conjugation, transformation and transduction. ये तीन मेथड से जेनेटिक या आंशिक आनुवांशिक जो पदार्थ होता है वो एक जीवाणु का दूसरे जीवाणु से एक्सचेंज हो जाता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, कायिक जनन की जो मुख्य विधि है वो है बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन जब बिल्कुल, अ, फेवरेबल कंडीशंस Bacteria के लिए होती हैं, यानी इनका न्यूट्रिशन, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और जो क्लाइमेटिक और एनवायरमेंटल कंडीशंस होती हैं, जब वो अनुकूल होती हैं Bacteria के लिए, तो जो इस Bacteria की मदर सेल होती है, मातृ जो कोशिका होती है, वो दो पुत्री कोशिकाएँ या डॉटर सेल्स बनाती हैं।
इस प्रोसेस को बाइनरी फिजन या द्विविभाजन कहते हैं। बैसिलस और स्पाइरिलम बैक्टीरियाज में कोशिका का जो सेल का लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस होता है, जो लंब अक्ष होता है, उसके समकोण पर विभाजन होता है या उसके समकोण से कोशिका दो भागों में विभक्त हो जाती है। लेकिन जो कोकाए होते हैं यानी जो स्फेरिकल बैक्टीरियाज होते हैं उसमें किसी भी एक्सिस से डिवीजन हो सकता है। बाइनरी फिजन दो स्टेप्स में कंप्लीट होता है। पहला है division of nuclear material and second one is division of cytoplasm. इस डायग्राम में आपको देखिए बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट स्टेप हमने आपको बोली है डिवीजन ऑफ न्यूक्लियर मटेरियल यानी केंद्रक पदार्थ का विभाजन। तो बाइनरी फिजन से पहले सेल का साइज बढ़ता है, इसके बाद जो इसका जेनेटिक मटेरियल है, जो आनुवंशिक पदार्थ यानी डीएनए है, उसका रेप्लिकेशन होता है और वो अपने समान एक और डीएनए बना लेता है। तो ये जो सर्कुलर डीएनए है इसका रेप्लिकेशन हुआ और ये दो रिंग्स हमें दिखाई दे रही हैं, यानी दो डीएनए के स्ट्रक्चर्स मिल गए, बन गए हैं। ये दोनों जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो डीएनए होते हैं, ये ऑपोजिट पोल्स पर जाते हैं by the help of mesosomes. Mesosomes जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर अंतर्वलन जो पाए जाते हैं, जिसे आप मीजोसोम्स कहते हैं, तो मीजोसोम्स डीएनए को ऑपोजिट पोल्स पर ले जाने का कार्य करते हैं। और इस तरह से जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है, जो केंद्रक पदार्थ है यानी जो डीएनए है, उसके विभाजन के समय कोई भी स्पिंडल फाइबर्स नहीं बनते हैं, तुर्क तंतु नहीं बनते हैं। इसीलिए इस तरह के डिवीजन को अमाइटोसिस, असमसूत्री विभाजन या असूत्री विभाजन कहते हैं। सेकंड जो इसकी स्टेप है बाइनरी फिजन की, that is division of cytoplasm. First step आपने कंप्लीट की डिवीजन ऑफ न्यूक्लियर मटेरियल, यानी न्यूक्लियर मटेरियल का रेप्लिकेशन हुआ, एक से दो बने और दोनों दो पार्ट में ये डिवाइड होके दो पोल्स पर चले गए हैं। इसके साथ ही अब नेक्स्ट जो हमें स्टेप पढ़नी है that is division of cytoplasm. तो डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म जब होने लगता है तो एक ट्रांसवर्स सेप्टम फॉर्म होने लगता है। इस कोशिका भित्ति के दोनों तरफ से खांच बनने लगती है, कॉन्स्ट्रिक्शन होने लगता है और ये खांच अंदर की तरफ दोनों तरफ से बढ़ती जाती है और दो भागों में कोशिका विभक्त हो जाती है। एक सेप्टा, एक पट बन जाता है, एक तरफ डीएनए और दूसरे में भी डीएनए आ जाता है। तो ये कंप्लीट एक मदर सेल के समान ही एक पुत्री कोशिका, यानी एक जो मातृ कोशिका है उसके समान ही एक पुत्री कोशिका बन जाती है दो, और ये पुत्री कोशिकाएं एक नए जीवाणु को जन्म देती हैं।
जीवाणु में जो बाइनरी फिजन होता है वो बहुत स्लो प्रोसेस होता है। शुरू में ये तेज़ी से गुणन करता है, यानी एक से दो, दो से चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौंसठ, एक के बाद एक ही इसमें डिवाइज डिवीज़न होते हैं। और इसके बाद कुछ क्लाइमेटिक कंडीशन या कोई भी एनवायरमेंटल कोई चेंज होता है तो इनकी जो डिवीज़न रेट होती है, जो इनकी विभाजन की दर होती है, वो कम हो जाती है। जब फेवरेबल कंडीशंस होती हैं तो नॉर्मली बाइनरी फिजन का जो प्रोसेस होता है उसमें 18 से 20 मिनट लगते हैं। लेकिन कुछ जो बैक्टीरियाज होते हैं उनमें ये जो दर होती है ये बहुत कम होती है और इसके कुछ रीजंस होते हैं। या तो उनको न्यूट्रिशन वाटर ये प्रॉपरली नहीं मिल रहा हो या उनके लिए ऑक्सीजन की कमी हो रही हो। इसके अलावा जो बैक्टीरियाज होते हैं वो कुछ सिक्रेटरी सब्सटेंसेस रिलीज़ करते हैं जो कि इन बैक्टीरियाज की ग्रोथ और उनके डिवीज़न को रोक देते हैं। कभी-कभी कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स जैसे टेम्परेचर, लाइट, ह्यूमिडिटी अगर ये फेवरेबल नहीं है, ऑप्टिमम नहीं है, तो वो भी बैक्टीरियल ग्रोथ और उसके डिवीज़न को अफेक्ट करते हैं। जब बैक्टीरियोफेज अटैक करता है बैक्टीरियाज को, यानी जो वायरस हैं जब Bacteria को अटैक करते हैं तो उनको संक्रमित कर देते हैं और इससे उन जीवाणुओं की मृत्यु तक हो जाती है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनकी कारण जो ग्रोथ होती है, इनकी जो डिवीज़न होता है जीवाणुओं का, वो रुक जाता है या उनकी दर या कम हो जाती है। सेकेंड वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का जो मेथड है that is budding. इस डायग्राम में हम आपको समझाते हैं। बडिंग, मुकुल बनना, एक कली के समान संरचना बन जाती है। तो इस प्रोसेस में जो बैक्टीरियल सेल होती है उस पर एक आउटग्रोथ निकल जाती है, एक उभार सा निकल जाता है। इसमें कुछ जेनेटिक मटेरियल और कुछ कोशिका द्रव का पार्ट आ जाता है और ये धीरे-धीरे यहाँ पे से एक सेप्टा फॉर्म होने लगता है। ये जब पूरी तरह से मैच्योर हो जाती है, बड़ या मुकुल जिसे आप कहते हो, तो एक कॉन्स्ट्रिक्शन होता है और ये अलग हो जाती है इस मातृ पादप, मातृ जीवाणु कोशिका से, और अलग होकर के एक नए बैक्टीरियल सेल को बनाती है। फॉर एग्जाम्पल हाइफोमाइक्रोबियम। नेक्स्ट है cyst, vegetative reproduction by cyst. Azotobacter की कुछ स्पीसीज में ये सिस्ट फॉर्म हो रही है, देखिए यहाँ पे। तो एजोबैक्टर की कुछ स्पीसीज में जब अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं, प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती हैं, तो बैक्टीरियल सेल का पूरा जो जीव द्रव्य होता है, प्रोटोप्लाज्म होता है, वो सिकुड़ करके बीच में आ जाता है और इसके आसपास एक मोटी भित्ति बन जाती है जिसे सिस्ट कहते हैं और इस संरचना को सिस्ट या पुटी कहते हैं।
फेवरेबल कंडीशंस आने पर ये सिस्ट एक नई बैक्टीरियल सेल बनाती है। बाय गोनिडियाज वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन यानी कायिक जनन किसके द्वारा? गोनिडियाज के द्वारा। इसमें आप देखिए, जीवाणु या Bacteria का जो पूरा प्रोटोप्लाज्म होता है, ये छोटे छोटे इकाइयों में डिवाइड हो जाता है, विभक्त हो जाता है और ये छोटे छोटे जो प्रोटोप्लाज्म के पार्ट्स होते हैं, ये अपने आसपास भित्ति स्रावित कर लेते हैं और छोटे छोटे प्राइमरी स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं। ये प्राइमरी जो बॉडीज़ होती हैं, ये जब सेल वॉल रप्चर होती है तो ये बाहर निकल करके ये गोनिडियाज नई बैक्टीरियल सेल्स बनाते हैं। जब इनको उपयुक्त वातावरण मिलता है तो ये जीवाणुओं की नई कोशिका बना लेते हैं। तो these are the methods of vegetative reproduction in bacteria by binary fission, by budding, by cyst and by gonidia formation. Next is asexual reproduction, अलैंगिक जनन। इसके साथ ही जीवा जो बैक्टीरियाज होते हैं उनमें कुछ स्पोर फॉर्म्स होते हैं जो कि इनके डीएनए को, जो डीएनए मटेरियल, जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसको होल्ड करके रखते हैं। अनफेवरेबल कंडीशंस जब होती हैं, प्रतिकूल परिस्थितियाँ में ये स्पोर्स इनके डीएनए को बचा के रखते हैं, इनके आनुवंशिक पदार्थ को। और जो एनवायरमेंटल कंडीशंस होती हैं, जो अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं, उसको रेजिस्ट करती हैं, उस स्ट्रेस को, उस एनवायरमेंटल स्ट्रेस को सहन करने की इन स्पोर्स में क्षमता होती है। तो ये स्पोर्स भी जीवाणु में फॉर्म होते हैं, जैसा कि आपने अभी पढ़ा कि सिस्ट बन जाती है या आगे आप पढ़ोगे एंडोस्पोर्स बनते हैं, ऑडियोस्पोर्स बनते हैं, कॉनिडियाज बनते हैं। तो ये जो स्पोर फॉर्मेशन होता है ये अलैंगिक जनन की विधियाँ होती हैं। ये spores can remain inactive for centuries, यानी ये कई सालों तक इनएक्टिव यानी अक्रियाशील रूप में पड़े रहते हैं स्पोर्स, और जब फेवरेबल कंडीशंस आती हैं तो ये जर्मिनेट होकर के नए जीवाणु कोशिका या बैक्टीरियल सेल्स बनाती हैं। Spores can survive through periods of environmental stress like ultraviolet violet rays, gamma radiation, starvation, chemical exposure and extremes of temperature, यानी किसी भी केमिकल या हाई टेम्परेचर या यूवी रेज से ये स्पोर्स उन बैक्टीरियल सेल्स को प्रोटेक्ट करने की क्षमता रखते हैं। Next is methods of asexual reproduction. Asexual reproduction या अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन की कई विधियां हैं। First one is by conidia.
Next by sporangiospores, by audiospores, by motile spores जिसे हम जू स्पोर्स भी कह सकते हैं, चल बीजाणु, एंड बाय एंडोस्पोर्स यानी अंत्य बीजाणु द्वारा। तो ये पांच एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की मेथड्स हैं। First one is by conidia. इस डायग्राम में आप देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिटीज की जो, अ, स्ट्रक्चर होता है वो फिलामेंटस होता है। स्ट्रेप्टोबैसिलस, अ, अगर हम बात करते हैं, जो भी स्ट्रेप्टोमाइसिटीज यानी एक श्रृंखला जब जीवाणु बनाते हैं तो उसको हम कहते हैं स्ट्रेप्टोकोकस या स्ट्रेप्टोबैसिलस। तो ये जो श्रृंखला वाले जीवाणु होते हैं ये एक चेन बना लेते हैं और ये चेन पूरी आसपास एक भित्ति या एक झिल्ली के समान संरचना बना लेती है। तो ये फिलामेंटस यानी तंतु के आकार के बैक्टीरियाज बन जाते हैं। तो स्ट्रेप्टोमाइसिस के जो मैम होते हैं, अ, बैक्टीरियाज, उनका स्ट्रक्चर फिलामेंटस होता है और इन फिलामेंट में ट्रांसफर वॉल बनने से चेन में कॉनिडियाज बन जाते हैं। कॉनिडिया फॉर्मेशन जब होता है तो पहले कॉनिडियोफोर बनता है। उस कॉनिडियोफोर में कुछ जेनेटिक मटेरियल और साइटोप्लाज्मिक मटेरियल होता है, यानी केंद्रकीय और कोशिका द्रव का कुछ भाग आ जाता है और ये कॉनिडियोफोर पर एक उभार बन जाता है। वो उभार इस कॉनिडियोफोर से बाइसेप्टा एक पट के निर्माण के द्वारा अलग हो जाता है, जिसे कॉनिडिया कहते हैं। कॉनिडिया आगे सरकती है, अगेन नीचे की तरफ एक नया उभार बनता है, वो भी फिर कॉनिडिया बनता है। तो कॉनिडिया का फॉर्मेशन होता है वो तल अभिसारी क्रम या बेसिपिटल मैनर में होता है। मीन्स जो परिपक्व कॉनिडियाज होंगे वो सबसे आगे होंगे और जो नए कॉनिडियाज बनते जाएंगे वो नीचे की तरफ होंगे। तो इस तरह से कॉनिडिया की एक चेन बन जाती है और जब ये कॉनिडिया अलग-अलग होते हैं तो फेवरेबल कंडीशंस आने पर प्रत्येक जो कॉनिडिया है वो एक नई जीवाणु कोशिका बनाती है अंकुरित होकर। बाय स्पोरेंजियम या स्पोरेंजियोस्पोर्स, कुछ जो फिलामेंटस बैक्टीरियाज होते हैं उनके जो एपिकल पार्ट होता है, जो उनके, अ, एंड पॉइंट्स होते हैं, वो फूलकर एक गोलाकार संरचना बना लेते हैं जिसे स्पोरेंजिया कहते हैं। इस स्पोरेंजिया का साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है और डिवाइड होकर के बहुत सारे छोटे-छोटे, हर भाग जो होता है डिवीजन का वो छोटे-छोटे स्पोर्स में कन्वर्ट हो जाता है, जिन्हें स्पोरेंजियोस्पोर्स कहते हैं। और ये प्रत्येक स्पोरेंजियोस्पोर जब स्पोरेंजिया के, अ, रप्चर होने से डिस्पर्स होते हैं तो ये फेवरेबल कंडीशन में जर्मिनेट होकर के नए फिलामेंटस बैक्टीरियाज बना लेते हैं।
बाय ओडियोस्पोर्स, ओडियोस्पोर्स कुछ एक्टिनोमाइसिस के जो फिलामेंट होते हैं उनके जो एंड्स होते हैं, एंड्स पॉइंट होते हैं, उनमें सेप्टास बन जाते हैं और ये प्रत्येक जो सेल होती है वो अलग-अलग होकर के बहुत सारे छोटी-छोटी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स या यूनिट्स में कन्वर्ट हो जाती हैं, जिन्हें ऑडियोस्पोर्स कहते हैं। और प्रत्येक जो ऑडियम होता है वो जर्मिनेट होकर के एक नए फिलामेंट या एक नया Bacteria बना लेता है। बाय मोटाइल स्पोर्स, चल बीजाणु द्वारा, या हम कहते हैं बाय जूस्पोर्स, तो कुछ जो बैक्टीरियाज होते हैं फॉर एग्जांपल राइजोबियम में जूस्पोर्स बनते हैं और ये नए जीवाणुओं को जन्म देते हैं और ये एक असामान्य विधि है, बहुत कॉमनली नहीं पाई जाती है। बाय एंडोस्पोर्स, ये अलैंगिक जनन की मुख्य विधि है। अंतः बीजाणु।